हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने चैनल सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy में। दोस्तों ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों के लिए एक नई बीमारी और एक नई दवाइयों के बारे में बताने वाला हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों को बताने वाला हूं सियाटिका बीमारी के बारे में। ये बीमारी होता क्या है, ये बीमारी होने पर क्या-क्या लक्षण देखे जाते हैं, ये बीमारी कैसे ठीक किया जाता है, ये बीमारी होने का क्या-क्या कारण होता है, सारी की सारी बात आप लोगों को बस एक ही वीडियो में पूरा का पूरा डिटेल बताने वाला हूं। दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप लोग कोशिश करना कि एक बार इस वीडियो को जरूर देख लेना। एक बार इस वीडियो को देख लेंगे तो पूरे डिटेल आपको नॉलेज हो जाएगा। और अगर आप मेडिकल के प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं तब तो जान लीजिए ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देर के। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना ये है कि सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy के इस चैनल पर यह वीडियो बनाया जाता है केवल और केवल मेडिकल छात्रों के नॉलेज के लिए। कोई भी दवा अपने से ना इस्तेमाल करें दोस्तों बिना डॉक्टर के सलाह के। दोस्तों सबसे पहली बात आप सभी लोगों को बताने जा रहा हूं कि आखिरकार ये सियाटिका होता क्या है। तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहली बात, व्हाट इज सियाटिका. शुद्ध हिंदी भाषा में भी आपको बताऊंगा और शुद्ध इंग्लिश भाषा में भी आपको बताऊंगा, तो किसी को परेशान होने की जरूरत नहीं है। दोस्तों सियाटिका टर्म जो होता है ये डिस्क्राइब किया जाता है nerve pain in the leg that cause by irritation and compression of sciatic nerve root. Sciatica जो होता है वो ओरिजिनेट होता है लोअर बैक, मतलब हमारे पीठ की ओर नीचे की साइड में ये, ये दर्द स्टार्ट होता है। Radiate deep buttock buttock travels down in leg, मतलब जब हम टहलने जाते हैं, चलते फिरते हैं, तो हमारे बैक साइड में कमर के नीचे पीठे में क्या होता है, पैरों की तरफ एकदम दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। और ये जो दर्द होता है इसमें देखा जाता है कि शरीर में कमजोरी हो जाता है, नंबनेस महसूस होता है, ठीक, और टिंगलिंग भी होता है, झंझनाहट भी होता है। तो थोड़ा सा आप सभी लोग इसको शुद्ध हिंदी भाषा में समझिए। दोस्तों जो ये सियाटिका होता है इसको शुद्ध हिंदी भाषा में कहा जाता है कटिस्नायुशूल, ठीक। तो सियाटिका एक ऐसा शब्द होता है जिसका उपयोग किया जाता है पैरों में जो नर्व होते हैं वहां पर दर्द का वर्णन करने के लिए ये सियाटिका वर्ड का उपयोग किया जाता है। जो कि सियाटिका जो होता है ये नर्व की जड़ से जलन संपीड़न का एक कारण बन जाता है। दोस्तों अगर किसी को ये सियाटिका का बीमारी हो जाता है तो पीठ के निचले वाले हिस्से से यहाँ पर दर्द होना स्टार्ट होता है और धीरे धीरे करके ये दर्द पूरे पैर तक फैल जाता है। ये दर्द के साथ साथ सुन्न होने लगता है, पैरों में झंझनाहट होने लगता है, कमजोरी महसूस होने लगता है। ये सारी की सारी प्रॉब्लम इस सियाटिका की बीमारी में देखा जाता है। अब आप सभी लोग कहेंगे ये सियाटिका जो होता है, ये दर्द जो होता है कहाँ से स्टार्ट होता है और कहाँ तक होता है। तो देखिए हमारे पीठ के नीचे वाले हिस्से में यहाँ से दर्द स्टार्ट होता है और धीरे धीरे करके ये नीचे की तरफ होना स्टार्ट हो जाता है और पूरे पैर में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। और इसी तरह की बीमारी को हम लोग बोलते हैं कि it is a sciatica disease. ये एक प्रकार का सियाटिका बीमारी होता है जिसके कारण से ये सारे के सारे प्रॉब्लम देखे जाते हैं। आई होप इतनी बात आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा, और अगर कुछ भी नहीं समझ में आया तब भी इतना तो समझ में आ गया होगा कि कहीं ना कहीं हम आपको बता रहे हैं कि अगर पीठ के नीचे वाले हिस्से में इस एरिया में दर्द हो रहा है और एक साइड पैरों में भी दर्द होना, झंझनाहट होना, खिंचाव होना, कमजोरी होना, चलने में दिक्कत होना, ये सारे प्रॉब्लम देखे जा रहे हैं, तो that is caused by the sciatica disease. ये कारण होता है सियाटिका बीमारी का। समझ गए आप लोग? तो चलिए यहाँ पर जो मेन मुद्दा आता है कि आखिरकार ये बीमारी, ये दर्द होने का क्या कारण होता है, अब आप लोगों को बताने जा रहे हैं सियाटिका बीमारी होने का क्या कारण होता है। तो चलिए दोस्तों, अब आप सभी लोगों को काजेज के बारे में बताने जा रहे हैं। तो चलिए एक एक करके समझते हुए हम लोग चलते हैं। सबसे पहली बात, ये बीमारी होने का क्या कारण होता है। दोस्तों कारण की बात करें तो ब्रेन में अगर किसी की इंजरी हो जाता है, जैसे कि अगर मान लीजिए हम कहीं पर चल रहे हैं, फिर रहे हैं, कहीं पर गिर गए हैं, एक्सीडेंट हो गया है, हमको चोट लग गया, सिर में चोट लग गया। अब अगर हमको सिर में चोट लग गया है, सिर में इंजरी हो गया है, तो ये भी एक मेन कारण होता है सियाटिका बीमारी का। इसके कारण भी देखा जाता है कि सियाटिका बीमारी हो जाता है, ये भी एक कारण होता है। और अगर किसी को स्पाइनल कॉर्ड जो होता है वो पतला हो जाता है तो इसकी वजह से भी देखा जाता है कि सियाटिका बीमारी हो जाता है। या फिर स्पाइनल कॉर्ड में स्वेलिंग हो जाता है, स्वेलिंग को हिंदी भाषा में कहते हैं सूजन हो जाता है। अगर किसी के स्पाइनल कॉर्ड थिन हो जाता है, पतला हो जाता है, या फिर स्पाइनल कॉर्ड में सूजन हो जाता है, या फिर स्पाइनल कॉर्ड क्रैक हो जाता है। अब बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे उन्हें यही नहीं समझ में आ रहा है कि हम स्पाइनल कॉर्ड बात क्या कर रहे हैं। तो चलिए यहां पर देखिए, ये जो आपके ब्रेन से आया हुआ जो नर्व है, इसको हम लोग बोलते हैं रेड कलर में जो है वो है आपका स्पाइनल कॉर्ड। और अगर इसी का यही स्पाइनल कॉर्ड अगर हमारा पतला हो जाता है, या फिर इसमें सूजन हो जाता है, या फिर इसमें क्या हो जाता है, ये क्रैक हो जाता है, तब हमें ये प्रॉब्लम देखा जाता है सियाटिका का। समझ गए आप लोग? जिसकी वजह से कि बैक पेन में लोअर साइड में बहुत ज्यादा दर्द होने लगेगा, स्वेलिंग हो जाएगा, समझ गए, झंझनाहट महसूस होगा। तो अगर किसी को ये सियाटिका का बीमारी हो जाता है, ये सियाटिका बीमारी होने का क्या-क्या कारण होता है ये तो आप सभी लोगों को पता चल गया होगा, जो कि मेन जो मोस्ट पॉपुलर कारण होते हैं यही सारे होते हैं। अगर किसी के ब्रेन में चोट लग जाता है, या फिर किसी का स्पाइनल कॉर्ड जो होता है वो पतला हो जाता है, या फिर स्पाइनल कॉर्ड में सूजन हो जाता है, या फिर किसी का स्पाइनल कॉर्ड क्या हो जाता है, क्रैक हो जाता है, तो ये सारे मेन कारण इनके होते हैं जिसकी वजह से देखा जाता है दोस्तों कि सियाटिका बीमारी हो जाता है। आई होप आप सभी लोगों को ये कारण पूरी तरह से समझ में आ गया होगा।
दोस्तों, अब आप सभी लोगों को यहाँ पर बताने जा रहे हैं कि अगर किसी को ये सियाटिका डिजीज हो गया है तो हम कैसे पता करेंगे कि इनको ये बीमारी हो गया है। तो इसको हम पहचान ऐसे करते हैं उनके लक्षण को देखते हुए। तो लक्षण में क्या-क्या चीजें दिखता है, तो चलिए अब बात करने जा रहे हैं सियाटिका बीमारी होने पर कौन-कौन से लक्षण देखे जाते हैं और लक्षण को देखते हुए हमें अनुमान लग जाता है कि इनको ये बीमारी हुआ है। दोस्तों, इसी तरह से मैं आप सभी लोगों के लिए एक बुक बनाया हूँ, जिस बुक का नाम है A to Z medicine book. ये जो दोस्तों बुक है ये टोटल 600 पेज का है, जिसमें आप लोगों को टोटल 46 चैप्टर मिल जाएंगे और साथ ही साथ आप लोगों को फ्री में पूरे बुक का 46 वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा हर एक चैप्टर का, जिसकी आप लोगों को मिल जाएगा मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये। ये बुक आप लोगों को पीडीएफ के फॉर्मेट में व्हाट्सएप पर मिलेगा, जो कि आप कैसे लेंगे इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएंगे, वहां पर एक लिंक मिल जाएगा। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप व्हाट्सएप पर पहुंचेंगे, उसी नंबर पर आपको पेमेंट करना है, वहीं पर आपको बुक और पूरे बुक का वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा। जो लोग लेना चाहते हैं ले सकते हैं, जो लोग प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं जरूर इस बुक को परचेज करें, जिसमें हजारों प्रकार की दवाइयों का नॉलेज आपको मिल जाएगा। दोस्तों, ये बीमारी के बारे में थोड़ा सा आप सभी लोगों को डिटेल बता रहा हूं इसलिए क्योंकि ये नई बीमारी आपको बता रहा हूं, अभी तक आप सभी लोगों को चैनल पर कभी भी इस बीमारी के बारे में नहीं बताया हूं, इसीलिए थोड़ा सा ये वीडियो बड़ा भी हो सकता है और थोड़ा सा छोटा भी हो सकता है, लेकिन पूरा डिटेल आप सभी लोगों को इसके बारे में बताऊंगा। दोस्तों, अगर किसी को सियाटिका बीमारी हो जाता है, सियाटिका डिजीज हो जाता है, तो उस केसेस में देखा जाता है लोअर बैक पेन, मतलब पीछे के साइड में नीचे की तरफ दर्द होगा, पीठ मतलब कमर के थोड़े से नीचे की तरफ पीछे के साइड में बहुत ज्यादा दर्द होगा, ये भी एक लक्षण होता है। वहां पर सूजन देखा जाता है, या फिर लॉस ऑफ मूवमेंट, मतलब जब हम चलते हैं फिरते हैं रनिंग करते हैं तो उस समय पर बहुत ज्यादा दर्द देखा जाता है। साथ ही साथ टिंगलिंग भी देखा जाता है। टिंगलिंग का मतलब होता है झंझनाहट, उस एरिया में झंझनाहट भी देखा जाता है और शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी भी महसूस होता है। ये सारे के सारे लक्षण होते हैं। सबसे पहला लक्षण आपको बताया है कि पीछे के साइड में नीचे की तरफ बैक साइड में बहुत ज़्यादा दर्द होगा, वहां पर सूजन बना दिख सकता है, वहां पर अगर हम चलेंगे फिरेंगे तो वहां पर बहुत ज़्यादा दर्द होगा, टिंगलिंग होगा, वहां पर झंझनाहट भी महसूस होगा, शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस होगा। ये सारे के सारे लक्षण देखे जाते हैं और इसके माध्यम से हमें अनुमान लग जाता है कि हाँ इनको ये डिजीज हुआ है। समझ गए? कोई ऐसा तो नहीं ना जिन्हें नहीं समझ में आ रहा है, सभी लोगों को पूरी बात समझ में आएगा, बस आप सभी लोगों को एक भी परसेंट परेशान नहीं होना है। तो चलिए अब आप सभी लोगों को बस जो आप लोग सोच रहे थे वही बताने जा रहा हूं इलाज के बारे में। तो क्या होता है इनका इलाज, चलिए <clears throat> जान लेते हैं। दोस्तों, सियाटिका बीमारी का क्या इलाज होता है? अगर किसी को लक्षण आपने देख लिया और आपको मान लीजिए कारण भी पता चल गया कि मान लीजिए ये कहीं पर गिरे हुए हैं, इनका ब्रेन में इंजरी हो गया है, या फिर और भी कोई प्रॉब्लम हो गया है जिसकी वजह से इनको ये बीमारी हो गया है, और लक्षण को देखते हुए हमें एकदम पता चल गया कि इनको ये बीमारी हुआ है, तो उसको ठीक करने के लिए कौन-कौन सी दवाइयाँ दिया जाता है। तो चलिए आप सीधा-सीधा मेडिसिन की ही बात कर लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं कि मेडिसिन बहुत लेट बताते हैं। तो चलिए अब शुरुआत मेडिसिन का ही कर लेते हैं। दोस्तों, मेडिसिन की अगर हम लोग बात करें तो सबसे पहला जो मेडिसिन होता है वो होता है टोलपेरिसोन टैबलेट।
ये जो टोलपेरिसोन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट होता है ये डेढ़ सौ एम जी का टैबलेट होता है। कितने एम जी का होता है? ये डेढ़ सौ एम जी का टैबलेट होता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है। अगर किसी को सियाटिका डिजीज हो जाता है तो उस केसेस में टोलपेरिसोन टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि टोलपेराइटस के नाम से ज़्यादातर ये फेमस होता है। समझ गए आप लोग? अगर हम बात करें इनका डोज क्या होता है तो चलिए इनके डोज के बारे में भी बात कर देते हैं। दोस्तों टोलपेरिसोन टैबलेट का जो डोज होता है, एक टैबलेट दिन भर में दो बार लिया जाता है। बीडी का मतलब होता है दो बार लेना, और लगातार इसको सात दिन तक चलाया जाता है। समझ गए आप लोग? देखिए नीचे जो लिखा गया है सेवन डेज, मतलब सात दिन तक इसको चलाया जाता है। वो भी इसको खाना खाने के बाद एक एक टैबलेट खाया जाता है। जैसे मान लीजिए एक टैबलेट आपने सुबह खाया और एक टैबलेट आपने शाम को खा लिया खाना खाने के बाद, तो लगातार इसको सात दिन तक खाना है, जिससे मरीज को आराम मिल जाता है। समझ गए आप लोग? दोस्तों इसी के साथ साथ कुछ और भी दवाइयां होती हैं जो कि इस केसेस में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो कौन-कौन से होते हैं, चलिए उन सारी दवाइयों के बारे में और भी जान लेते हैं। तो अगला जो मेडिसिन होता है दोस्तों वो होता है जीरोडोल एसपी। और जीरोडोल एसपी के बारे में आप सभी लोगों को कई बार मैं बता चुका हूं। दोस्तों जीरोडोल एसपी में कंपोजिशन को आप पढ़िए, इसका कंपोजिशन क्या है? इसका कंपोजिशन है एसिक्लोफिनेक, सेरोपेप्टिडोज, पैरासीटामॉल। ये तीन चीज मिलकर के आपका बना हुआ है जीरोडोल एसपी टैबलेट। जीरोडोल एसपी का काम क्या होता है? एसिक्लोफिनेक का आप काम जान रहे हैं, आप लोगों को बताएं अगर किसी भी दवाइयों के लास्ट में फिनेक आता है, वो दवाइयां एक प्रकार का क्या होता है, वो दवाइयां एक प्रकार का पेन किलर मेडिसिन होता है। एग्जाम्पल भी आपको बता दिए, जैसे कि diclofenac हो गया, एसिक्लोफिनेक हो गया, दोनों में फिनेक आ रहा है तो इसका काम क्या है, ये दर्द को ठीक करने का काम करेंगे। सेरोपेप्टिडोज जो होता है इनका काम होता है कि ये सूजन को ठीक करने का काम करते हैं, और अगर किसी को ये बीमारी हो जाता है तो उस केसेस में देखा जाता है कि उस एरिया में सूजन भी हो जाता है। और पैरासीटामॉल का काम क्या होता है, ये हमारे शरीर के टेम्परेचर को मेंटेन करने का काम करते हैं। तो चलिए जीरोडोल एसपी का काम होता है शरीर के दर्द को, जहां पर दर्द हो रहा है उस दर्द को भी ठीक करेंगे, सूजन को भी ठीक करेंगे, और साथ ही साथ अगर मान लीजिए उनका मान लीजिए थोड़ा बहुत टेम्परेचर भी हाई हो गया है तो इस टेम्परेचर को भी ये मेंटेन करने का काम करते हैं। समझ गए आप लोग? इनका डोज क्या होता है, एक एक टैबलेट इसको लेना है, एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट शाम को, वो भी खाना खाने के बाद इसको लिया जाता है। समझ गए आप लोग? सारी बात देखिए यहाँ पर लिखा गया है, आपको बस केवल देखना है और समझना है। कुछ और भी दवाइयाँ होते हैं, शुद्ध आपको पेन किलर मेडिसिन बता देता हूँ कि अगर किसी को मान लीजिए बहुत ज़्यादा दर्द होता है और आपने मान लीजिए जीरोडोल एसपी खाया नहीं ठीक हो रहा है, तो उस केसेस में कीटोरोल टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए कीटोरोल टैबलेट जो होता है एक प्रकार का पेन किलर मेडिसिन होता है, और आप सभी लोगों को ये भी पता है कि एक कीटोरोल डीटी भी आता है जो कि अगर किसी के दांतों में दर्द हो रहा है तो उसको भी ये ठीक करने का काम करते हैं। समझ गए? तो ये जो होता है कीटोरोल, जो कि कीटोरोलैक ट्रोमेथामाइन टैबलेट होता है, इंडियन फार्माकोपिया का मेडिसिन होता है, टेन एम जी का ये टैबलेट है जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है दर्द को ठीक करने के लिए। अगर मान लीजिए इससे दर्द नहीं ठीक होता है तो उस केसेस में नेप्रोक्सेन टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। और आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं ये जो कीटोरोलैक है और जो ये नेप्रोक्सेन है, ये दोनों के दोनों टैबलेट इंडियन फार्माकोपिया का मेडिसिन है। समझ गए? ये तो आप सभी लोगों को पता है। अगर किसी भी दवाइयों के नाम के बगल में आईपी लिखा हो, बीपी लिखा हो, यूएसपी लिखा हो, तो ये फार्माकोपिया को बताने का काम करते हैं कि किस फार्माकोपिया का है, सबको पता है ये बात। चलिए कुछ और भी दवा के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों अगर मान लीजिए किसी को सियाटिका हो गया है, तो सियाटिका होने पर हमारे नर्व जो होते हैं स्पाइनल कार्ड के, वो डैमेज हो जाते हैं, क्रैक हो जाते हैं, जिसकी वजह से यह प्रॉब्लम देखे जाते हैं। और अगर क्रैक हो जाता है, डैमेज हो जाता है, स्वेलिंग हो जाता है, तो, तो दर्द बहुत ज़्यादा होगा। तो उस क्रैक को रिपेयर करने के लिए मल्टीविटामिन टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है, मल्टीविटामिन कैप्सूल का इस्तेमाल किया जाता है। तो न्यूरोकाइंड गोल्ड जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर होता है। और साथ ही साथ अगर मान लीजिए इस मल्टीविटामिन को नहीं देते हैं तो इस केसेस में न्यूरोबियन फोर्ट आता है एक, यहाँ पर दिखा देता हूँ, हाँ ये है न्यूरोबियन फोर्ट जो कि बी कॉम्प्लेक्स होता है। समझ गए? तो दोनों में से कोई एक दिया जाता है। या तो आप मल्टीविटामिन मल्टी मिनरल कैप्सूल में न्यूरोकाइंड गोल्ड का दे सकते हैं, जिसका मेन काम क्या होता है दोस्तों, इनका जो काम होता है ये हमारे नर्व को रिपेयर करने का काम करते हैं, जो कि डैमेज हो गया है, जो कि क्रैक मान लीजिए हो गया है, स्वेलिंग हो गया है, तो उसको ये रिपेयर करने का काम करते हैं। अगर डैमेज हो गया है, क्रैक हो गया है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम देखा जा रहा है, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, तो उस क्रैक को उसको मेंटेन करने का ये काम करते हैं। समझ गए? अगर मान लीजिए ये नहीं है न्यूरोकाइंड गोल्ड, तब उस केसेस में आप ये भी दे सकते हैं न्यूरोबियन फोर्ट, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है, जिनका काम क्या होता है, इनका काम होता है कि ये रिपेयर करने का काम करते हैं नर्व को। It also use for repair nerve. अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि क्या दोनों दवा को लेना है, तो बिल्कुल दोनों दवा को नहीं लेना है, दोनों में से कोई एक लेना है। या तो आप न्यूरोकाइंड गोल्ड को लें और या तो आप न्यूरोबियन फोर्ट, दोनों में से कोई एक ही लेना है, दोनों नहीं लेना है। समझ गए आप लोग? तो चलिए कुछ और दवा के बारे में भी जान लेते हैं। दोस्तों अगर मान लीजिए आपने पेन किलर मेडिसिन खा लिया है, उसके बाद मल्टीविटामिन कैप्सूल खा लिया है, और अगर मान लीजिए उनमें से कोई भी दवा अपना गैस्ट्रिक काज कर देता है, पेट में गैस बन जाता है, इरिटेशन होने लगता है, जलन होने लगता है, तो उस केसेस में गैस्ट्रिक मेडिसिन को दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर दिया गया है ओमेप्राजोल कैप्सूल। ओमेप्राजोल जो होता है ओमी के नाम से फेमस होता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है। अगर किसी के पेट में गैस बना हुआ है, एसिडिटी बना हुआ है, पेट अपसेट है, पेट में इरिटेशन हो रहा है, तो वो सारी चीज़ों को ठीक करने का काम करते हैं। और आप सभी लोगों को मैंने यहाँ पर एक ट्रिक भी बताया था कि अगर मान लीजिए आपके सामने बहुत सारी गैस की दवाइयाँ और भी बहुत सारी दवाइयाँ दे दिया गया है, तो आप कैसे पहचान करेंगे कि ये गैस की दवा है या फिर किस चीज़ की ये दवा है। तो इसका पहचान इस तरीके से किया जाता है, वो ट्रिक आप लोगों को यहाँ पर बता देता हूँ। दोस्तों गैस की दवाइयों का पहचान आप कर सकते हैं दो चीज़ के माध्यम से। एक, अगर किसी भी दवाइयों के नाम के बगल में दवाइयों के लास्ट में P R A Z O L E लिखा मिल जाए, या फिर मिल जाए tidine T I D I N A, तो इससे आप पहचान कर लेंगे कि ये दवा गैस्ट्रिक मेडिसिन है। अब बहुत सारे लोग कहेंगे कि प्राजोल का एग्जाम्पल दीजिए और टिडीन का एग्जाम्पल दीजिए, तो प्राजोल के दो एग्जाम्पल आपको दे देता हूं।
नहीं तो दोनों के दो दो एग्जाम्पल दे देता हूं आप लोगों को। जैसे कि प्राजोल में देखिए पेंटाप्राजोल, प्राजोल आया ना, ओमेप्राजोल, इसमें भी प्राजोल आ गया है। टिडीन की बात करें, रेनिटिडीन, सिमेटिडीन, दोनों में आया ना टिडीन। तो इस तरह से हम लोग पहचान करते हैं कि इस प्रकार की अगर दवाइयां आपके सामने आ जाता है तो ये दवाइयों का काम होता है कि गैस्ट्रिक ट्रीटमेंट करना। पेट में गैस बना हुआ है, पेट में जलन हो रहा है, पेट में इरिटेशन हो रहा है, तो उन सारी चीज़ों को ये ठीक करने का काम करते हैं। समझ गए। कुछ और भी दवाइयां होती हैं दोस्तों सियाटिका को ठीक करने के लिए, जैसे कि यदि मरीज को बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है और उसका कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब है, तो उस केसेस में क्या किया जाता है, उस तरह के मरीज में इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। अब आप कहेंगे कौन से इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है, किस तरह के इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है, चलिए वो भी जान लेते हैं। सारी बात आपको बताऊंगा एकदम आसान भाषा में, पूरी बात आपको सुनकर और समझ करके ही जाना है। चलिए दोस्तों, इंजेक्शन की बात करें तो सबसे पहले तो पेन किलर इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। और पेन किलर इंजेक्शन की अगर हम लोग बात करें तो पहला इंजेक्शन जो होता है वो होता है diclofenac सोडियम इंजेक्शन। तो आप लोग यहां पर देख रहे हैं क्या लिखा गया है, diclofenac. फिनैक आ गया तो आप क्या समझ रहे हैं कि एक प्रकार का पेन किलर इंजेक्शन है, समझ गए, जो कि डायनापार के नाम से फेमस होता है। और एक और भी होता है पेन किलर इंजेक्शन जो कि कंट्रामाल के नाम से फेमस होता है, जिसका कंपोजिशन होता है ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड इंजेक्शन। ये हंड्रेड एम जी का होता है दोस्तों और ये सेवेंटी फाइव एम जी का होता है। लेकिन सबसे पहली बात यह है कि सबसे पहले आप इस इंजेक्शन का इस्तेमाल करेंगे डायनापार इंजेक्शन का। अगर मान लीजिए डायनापार इंजेक्शन का इस्तेमाल आपने किया, इससे दर्द नहीं ठीक हुआ, इससे आराम नहीं हुआ, तब आप लोग ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन यह भी आप लोग ध्यान रखना कि दोनों इंजेक्शन का नहीं इस्तेमाल करना है, दोनों में से कोई एक करना है और सबसे पहले इसको नहीं करना है, सबसे पहले डायनापार इंजेक्शन का इस्तेमाल करना है। लेकिन अगर इससे नहीं ठीक होता है तब ट्रामाडोल टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है दर्द को ठीक करने के लिए। समझ गए आप लोग। अगर दर्द बहुत ज़्यादा होता है तो दर्द को ठीक करने के लिए ये पेन किलर मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि ये इंजेक्शन होता है। यहाँ पर आप लोगों को बता देता हूँ, इनका रूट नहीं बताया हूँ। देखिए इनका रूट जो होता है आईवी और आईएम दोनों लगा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। उसी तरीके से ये भी होता है, आप आईएम आईवी लगा सकते हैं, जो कि किसी भी इंजेक्शन के आप बगल में देखेंगे रूट यहाँ पर लिखा रहता है और आपको रूट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। बस आप थोड़ा सा पढ़ लेना कि रूट क्या लिखा गया है। लेकिन ज़्यादातर देखा जाता है इस तरह की दवाइयों को जो इमरजेंसी कंडीशन होता है उसमें आईवी ही लगाया जाता है, क्योंकि अगर कोई भी इंजेक्शन आप नस में लगाते हैं तो उसका असर जो होता है वो बहुत तेज़ी से होता है। क्योंकि आप सभी लोगों को पता है अगर कोई भी इंजेक्शन हम नस में लगाते हैं तो वो सबसे पहले हम कैसे लगाते हैं, नस में लगा करके थोड़ा सा इंजेक्शन पीछे की तरफ खींचते हैं। जब हमारे सिरिंज में थोड़ा सा ब्लड आ जाता है तो हमें इतना तो पता चल जाता है कि हाँ वो इंजेक्शन सही जगह पर नस में लगा हुआ है।
और जब कोई भी ड्रग डायरेक्ट अपने नस में डिलीवर करते हैं, इंट्रावेनस जो लगाया जाता है, अगर कोई भी ड्रग हम डायरेक्ट नस में डिलीवर करते हैं मतलब वो ड्रग हमारा डायरेक्ट ब्लड में जाता है। और जब कोई भी ड्रग डायरेक्ट हमारे ब्लड में जाता है तो उसका जो एक्शन होता है वो बहुत तेज़ी से होता है। और जब एक्शन तेज़ी से होगा तो पेशेंट को आराम भी बहुत जल्दी मिल जाएगा, दर्द से बहुत जल्दी उसको राहत मिल जाएगा। तो इसलिए इस तरह के इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों जो अगला मेडिसिन है वो है न्यूरोबियन फोर्ट। और न्यूरोबियन फोर्ट का टैबलेट के बारे में भी आप सभी लोगों को बता दिया हूँ। न्यूरोबियन फोर्ट का काम क्या होता है, ये हमारा जो नर्व डैमेज हो गया है, जो नर्व में क्रैक हो गया है, स्पाइनल कार्ड का जो नर्व आपको पहले बताएं, अगर मान लीजिए वो डैमेज हो गया है, क्रैक हो गया है, कंडीशन ज़्यादा खराब है, मेडिसिन खाने से नहीं ठीक हो रहा है, तो उस केसेस में न्यूरोबियन फोर्ट का इंजेक्शन भी आता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर इंजेक्शन होता है। इसको आप आईवी भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आईएम भी कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर आप देख लेना, इसको जूम कर देता हूँ, दिख रहा है ना आप लोगों को। यहाँ पर लिखा गया है कि इसका इस्तेमाल आप इंट्रावेनस एंड इंट्रामास्कुलर दोनों कर सकते हैं। धुंधला दिख रहा होगा लेकिन मैं आपको बता दिया हूँ कि इसको नस और मांस में दोनों लगा सकते हैं। इनका काम होता है कि ये हमारे नर्व को रिपेयर करने का काम करते हैं। समझ गए आप लोग? तो ये होता है न्यूरोबियन फोर्ट। तो आज का वीडियो कैसा लगा आप सभी लोगों को, एक नई जानकारी आप सभी लोगों को दिया हूं। सोचा हूं कि आप सभी लोगों को थोड़ा सा डिटेल इसके बारे में बता दूं कि आप सभी लोगों को आप लोग सपोर्ट भी कर रहे हैं इस समय पर देख रहा हूं। तो अगर आप लोग इसी तरीके से सपोर्ट करते रहेंगे, और आप लोग बहुत सारे लोग कमेंट बॉक्स में भी इस बीमारी के बारे में भी पूछे भी थे हमसे कि इस बीमारी के बारे में थोड़ा सा आप डिटेल बता दीजिए, तो मैंने सोचा आप सभी लोगों को एकदम अच्छे से इस बीमारी के बारे में समझा दूँ कि ये क्या सियाटिका बीमारी क्या होता है, ये बीमारी होने का क्या कारण होता है, ये बीमारी होने पर कौन कौन से लक्षण देखे जाते हैं और ये बीमारी कैसे ठीक किया जाता है। अगर इमरजेंसी है, कंडीशन है, कंडीशन ज़्यादा खराब है, तब हम लोग कौन से इंजेक्शन का इस्तेमाल करेंगे। अगर कंडीशन नॉर्मल है, दर्द थोड़ा बहुत हो रहा है, तो उस केसेस में हम लोग मेडिसिन से भी काम चला लेते हैं, लेकिन कंडीशन ज़्यादा खराब है तो पहले इंजेक्शन लगाया जाता है। कंडीशन थोड़ा सा नॉर्मल होता है तब उस केसेस में हम लोग फिर मेडिसिन का प्रयोग करने लगते हैं। तो इस तरह से दवाइयों को दिया जाता है और इस तरह से पेशेंट को रिलीफ कराया जाता है। दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा सभी लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और नया साल आने वाला है, उससे पहले जितना सपोर्ट हो सके उतना ज़्यादा आप सपोर्ट करिए। मेरा जो टारगेट था कितना हो जाए, लेकिन आप लोग कर नहीं पाए, चलिए कोई बात नहीं, लेकिन अब भी जितना सपोर्ट हो पाए दोस्तों करिए। सपोर्ट करने का यही मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि आप सभी लोगों के लिए मैं डेली एक एक वीडियो हर एक बीमारी के बारे में लेकर के आता हूँ, जिससे आपका नॉलेज गेन हो। तो चलिए, जब आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक देते हैं तो उससे मोटिवेशन मिलता है कि हाँ मेरा समझाया हुआ आप लोगों को समझ में आता है। तो इस तरह से अपना कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी आप लोग देते रहिएगा और जैसा कुछ हो आप लोग कमेंट बॉक्स में बताते रहिए। आज का वीडियो यहीं पर होता है कंप्लीट दोस्तों। Thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.